सो, जय हिंद दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो दोस्तों फाइनली दो दिन के रेस्ट के बाद आज से आपकी सभी क्लासेस एक बार फिर से रेगुलर कर दी गई हैं। और जैसा कि मैंने आप सभी से प्रॉमिस किया था कि फरवरी में आपकी साइंस की क्लासेस मैं शुरू कर दूंगा, आप देख सकते हैं मैंने आज से शुरू कर दिया है, पार्ट वन है ये। और मैं आपको बता दूं मैंने फिजिक्स में टॉप 300 क्वेश्चंस तैयार किए हैं और केमिस्ट्री में भी 300 एमसीक्यू क्वेश्चंस तैयार किए गए हैं जो आपके एग्जाम के लेटेस्ट सिलेबस और लेटेस्ट एग्जाम पे बेस्ड हैं, ठीक है। और मैं आपको बता दूं पर डे क्लास में कम से कम 15 से 20 क्वेश्चन यहाँ से मैं डेली कराऊंगा जो आपके एग्जाम वाले प्रश्न होंगे, जहाँ से सीधे आपके एग्जाम में प्रश्न आएंगे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ किसी भी हाल में आपको ये साइंस वाला क्लास मिस नहीं करना है। आप टाइम देख लीजिए, थंबनेल पे आपको टाइम दिख रहा होगा, पर डे उसी टाइम पे आपको ये क्लास अटेंड करना है, ठीक है। एक भी क्लास मिस नहीं करना है वरना फिर आपकी गलती होगी। तो चलिए देर ना करते हुए आज के इस क्लास को शुरू करते हैं। और जितने भी क्वेश्चंस मैं आप सभी को यहाँ पे कराने वाला हूँ, साथों साथ आपको भी यहाँ पे हर एक क्वेश्चन का जो है आंसर देना है, ठीक है। तो यदि आपको वर्दी चाहिए तो आपको आगे आना होगा, ठीक है, हमारे साथ चलना होगा। चलिए क्लास की तरफ चलते हैं। हाँ जी, मैं तो एक बार फिर से आप सभी से कह देता हूँ, साइंस का एक भी क्लास यदि आपने मिस किया तो सबसे बड़ा घाटा आपका होने वाला है, क्योंकि मैंने फिजिक्स के क्वेश्चंस अलग बनाए हैं, केमिस्ट्री के क्वेश्चंस अलग बनाए हैं। लगभग 300 क्वेश्चन मैंने फिजिक्स के बनाए हैं और 300 केमिस्ट्री के, और सब के सब यहाँ पे कराने वाला हूँ। और आपके सिलेबस पे सारा का सारा क्वेश्चन बेस्ड है। और दूसरी चीज़, ये सारे क्लास का मैं आपको PDF दूंगा, हर एक क्वेश्चन का PDF दूंगा। तो अभी मैं आपको बता दूं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा, सारा PDF आपको वहीं पे मिलेगा। आप प्लीज़ जाके हमें Telegram Channel पे फॉलो करके PDF ले लीजिएगा पर डे क्लास का, और पर डे क्लासेस आपको देखना है, ठीक है। चलिए तो सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं आज के क्लास का। फिजिक्स का सबसे पहला क्वेश्चन दिया गया है, white light is made up of seven colours. आपको पता है जो सफेद लाइट होती है, ठीक है, वो सात कलर से मिलकर के बनी है, सात रंगों से, ठीक है। तो what is the method of separating the colours, तो उन कलरों को अगर सेपरेट करके देखना है तो क्या मेथड अपनाया जाए, ठीक है, ताकि सफेद लाइट में हमें सातों कलर दिख जाए। तो ऑप्शन नंबर ए है by passing it through the prism, यदि उसको प्रिज्म के थ्रू पास किया जाए तो हमें सातों कलर दिख जाएगा। Option number B by filtration, option number C can't be said, और option number D both A and B. तो फिल्ट्रेशन तो कभी होगा नहीं, फिल्ट्रेशन दूसरा प्रोसेस हो जाता है। तो कौन सा प्रोसेस होगा? प्रिज्म के थ्रू यदि हम पास करते हैं तभी हमें वो सातों कलर दिखेगा, ठीक है। कैसे? क्योंकि आप नाइन टेंथ में ये पढ़े होंगे कि जब हम जब हम जो है व्हाइट लाइट को प्रिज्म के थ्रू पास करते हैं तो हमें उसके सारे सेपरेट कलर्स नजर आते हैं, ठीक है। तो कलर्स को सेपरेट करने के लिए व्हाइट लाइट से हमें कौन सा प्रोसेस यूज करना पड़ेगा? लाइट को प्रिज्म के थ्रू पास करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको पता है कि व्हाइट लाइट में कितने कलर होते हैं, सात कलर होते हैं। कौन कौन से होते हैं उनको देखिए क्या बोलते हैं, V I B G Y O R, ठीक है। कौन कौन से होते हैं देखिएगा, वी मतलब वायलेट, आई मतलब इंडिगो, बी मतलब ब्लू, जी मतलब ग्रीन, येलो, वाई मतलब येलो, ओ मतलब ऑरेंज और आर मतलब रेड। ये सात कलर होते हैं, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हमें व्हाइट लाइट को प्रिज्म के थ्रू पास करना पड़ेगा ताकि हमें उस सातों कलर जो है सेपरेट कर सकें, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा दिया गया है, cooling is done by. Cooling in इन चारों प्रोसेस में से कौन से प्रोसेस से कूलिंग होगा, ठीक है। कूलिंग मतलब क्या, ठंडापन।
देखिए सबसे पहला ऑप्शन नंबर ए दिया गया है फ्लो ऑफ वाटर। एक चीज बताइए, फ्लो ऑफ वाटर से कूलिंग कैसे होगा? क्योंकि वो जो फ्लो ऑफ वाटर है वो हो सकता है किसी ऐसे टेम्परेचर में हो जहाँ पे टेम्परेचर बहुत हाई हो, तो वो पानी गर्म भी हो सकता है, वो जो पानी का बहाव होगा वो गर्म भी हो सकता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी दिया गया है रिलीज ऑफ कंप्रेस्ड गैस, इसे अभी हम लोग बात करेंगे। ऑप्शन नंबर सी है बर्निंग कुकिंग गैस। अब हम कुकिंग गैस अगर जलाते हैं तो टेम्परेचर हाई होगा ना, तो भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सी है मेल्टिंग द सॉलिड, यानी सॉलिड को यदि हम मेल्ट करते हैं तो सॉलिड मेल्ट करके क्या बनता है, पानी, और पानी जो है उतना ठंडा नहीं होता है, उतना कूलिंग नहीं होता है जितना कि एक सॉलिड, यानी आ, मतलब यदि आइस हो तो उतना आ, जितना वो ठंडा होगा उतना ठंडा आपका वाटर नहीं होगा, ठीक है, तो वो कूलिंग प्रोसेस नहीं होगा। तो इसमें से कूलिंग प्रोसेस यहाँ कहने का मतलब ये है कि सराउंडिंग को कूलिंग करे, इसमें से कौन सा प्रोसेस करेगा? तो जो आपका बी वाला ऑप्शन है ना, release of compressed gas. Compressed gas क्या होते हैं सबसे पहले देख लीजिए। एज ए कंप्रेस्ड गैस का आपका एक एग्जांपल हो जाएगा एलपीजी गैस जो होता है, जो सिलेंडर में होता है वो कंप्रेस्ड गैस होता है, ठीक है। कैसे? क्योंकि उनको उन एलपीजी गैस को कंप्रेस किया गया रहता है, ठीक है, तब जाके वो उनको सिलेंडर में भरा जाता है। तो कंप्रेस गैस गैस होता क्या है, जब वो निकलते हैं आपको, जब आप देखेंगे उन पर हाथ लगाएंगे देखे होंगे, ठीक है, जब कंप्रेस्ड गैस जो है सिलेंडर से बाहर आता है एलपीजी गैस, तो वो कूलिंग महसूस होता है, ठंडापन उनसे महसूस होता है। ऐसा इसलिए होता है कि वो कंप्रेस किए गए रहते हैं, जब बाहर निकलते हैं, ठीक है, तो वो अपने सराउंडिंग्स के जो हीट होते हैं, ठीक है, गर्मी होती है, उनको सोखते हैं, और जब सराउंडिंग्स की गर्मी को सोखते हैं तो फिर जो टेम्परेचर होता है सराउंडिंग का वो लो हो जाता है, ठीक है, जिसके कारण क्या होता है, कूलिंग हमें नजर आती है कि ठंडापन हमको महसूस होता है अपने सराउंडिंग्स में, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, at which temperature the centigrade and Fahrenheit scales are equal. ये तो मैं आपको बहुत बार पढ़ा चुका हूँ, एग्जाम में भी काफी काफी बार आ चुका है। तो पूछ रहा है कि किस टेम्परेचर पे सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट दोनों स्केल इक्वल होते हैं, माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस, ये आपको बार बार मैंने बताया है, ठीक है। कितने पे, माइनस चालीस चालीस डिग्री सेल्सियस पे क्या होता है, सेंटीग्रेड स्केल भी और फ़ारेनहाइट स्केल दोनों सेम हो जाते हैं, ठीक है, इक्वल हो जाते हैं। चलिए नीचे आ जाइए। अगला क्वेश्चन है आपका, the magnetic needle always point in the direction. Magnetic needle जो होता है वो किस डायरेक्शन में पॉइंट करता है हमेशा? Option number A east west, option number B west south, option number C north south और ऑप्शन नंबर डी है नॉर्थ ईस्ट। तो मैं आपको बता देता हूं, जो मैग्नेटिक नीडल होता है वो हमेशा किस डायरेक्शन में वो करता है, क्या बोलते हैं, पॉइंट करता है, तो वो हमेशा जो आपका मैग्नेटिक नीडल है ना वो नॉर्थ साउथ को जो है वो करता है, क्या करता है, पॉइंट आउट करता है, ठीक है, किस डायरेक्शन में, नॉर्थ साउथ में। ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, who was the inventor of radar का खोज किसने किया था? बेहद आसान है। ऑप्शन नंबर ए है Robert Watson, option number B Fleming, option number C Buswell और option number D Austin. Exam में आ चुका है आपके ये, ठीक है। तो रडार का खोज किसने किया था? रॉबर्ट वाटसन ने किया था। किसने किया था? रॉबर्ट वाटसन ने किया था। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप भी इन क्वेश्चंस का जवाब देते हुए चलिए ताकि मुझे पता चल सके कि आप वाकई में पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन क्या है हमारा, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, which of the following instrument measures blood pressure. इनमें से किस इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग हम लोग ब्लड प्रेशर के को मेजर करने में करते हैं? Option number A spirometer, option number B stethoscope, option number C sphygmomanometer और ऑप्शन नंबर डी है एमीटर, ठीक है। तो इनमें से किस इंस्ट्रूमेंट का जो है हम लोग प्रयोग ब्लड प्रेशर मापने में करते हैं? तो इसमें से जो हमारा स्पाइग्मोमैनोमीटर है ना, ठीक है, क्या है स्पाइग्मोमैनोमीटर, इसका इस्तेमाल हम लोग ब्लड प्रेशर को मापने में करते हैं, ठीक है। इस इंस्ट्रूमेंट का एग्जाम में आ चुका है, याद कर लीजिएगा। ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं, बार बार मैं कहता हूँ फिगर आउट करिए ऐसे क्वेश्चंस को जब मैं करा रहा हूँ। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, retina of the eye is comparable to which of the following parts of a traditional camera. बहुत ही मतलब देख लीजिएगा ये क्वेश्चन थोड़ा घुमाएदार है। क्या कह रहा है कि जो आंख का रेटिना होता है उसका हम ट्रेडिशनल कैमरे के किस भाग से हम लोग उसका कंपैरिजन कर सकते हैं? Option number A film, option number B lens, या फिर ऑप्शन नंबर सी शटर, या फिर ऑप्शन नंबर डी कवर। तो एक चीज बताइए, जो रेटिना है वो क्या काम करती है, ठीक है। तो रेटिना पे किसी भी ऑब्जेक्ट का, आंख के रेटिना पे किसी भी ऑब्जेक्ट का इमेज बनता है, ठीक है। तो ठीक उसी प्रकार जैसे कैमरा फिल्म जो होता है वो क्या करता है, इमेजेस दिखाता है, ठीक है। कैमरा फिल्म क्या करता है, इमेजेस दिखाता है। Just like camera film is use to see the images, in the same condition retina पे क्या होता है, हर एक ऑब्जेक्ट का इमेज बनता है। तो क्या होता है, रेटिना किसकी तरह काम करता है, ट्रेडिशनल कैमरे के जो है फिल्म की तरह काम करता है। तो हम लोग रेटिना का जो कंपैरिजन है ना वो ट्रेडिशनल कैमरे के फिल्म से कर सकते हैं, ठीक है, याद कर लीजिएगा। चलिए ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, Refrigeration helps in food preservation by. अब देखिए रेफ्रिजरेशन यानी किसी भी वस्तु को यदि हम रेफ्रिजरेशन यानी रेफ्रिजरेटर में रखते हैं तो वो किस तरीके से फूड को प्रिजर्व करने में यानी सुरक्षित रखने में मदद करता है। Option number A killing the germ, germ को मार करके, ठीक है। Option number B reducing the rate of biochemical reactions, ठीक है। Option number C destroying enzyme action, और ऑप्शन नंबर डी है sealing the food with the layer of ice. अब देखिए वो करता क्या है ना, रेफ्रिजरेशन का एक प्रोसेस होता है। जब आप उसमें किसी भी कोई भी चीज़ रखते हैं, जैसे मान लीजिए सब्जियां वगैरह यदि आप रेफ्रिजरेटर में रखते हैं तो वो क्या करता है, टेम्परेचर को कूल डाउन करता है। क्या करता है, टेम्परेचर कम करता है, लोअर करता है, ठीक है। जिसके कारण क्या होता है, कोई भी फूड जो हम लोग उसके अंदर रखते हैं वो लंबे समय तक रहता है, प्रिजर्व होता है, ठीक है, सुरक्षित रहता है। क्यों? क्योंकि जब टेम्परेचर लोअर हो जाता है तो जो बायोकेमिकल रिएक्शंस होते हैं उनका रेट भी लो हो जाता है, ठीक है। तो क्या करता है वो टेम्परेचर लो करके बायोकेमिकल रिएक्शंस का रेट रिड्यूस कर देता है, कम कर देता है, जिसके कारण बायोकेमिकल रिएक्शंस बहुत ही धीमे प्रोसेस में होते हैं, जिसके कारण जो आपका फूड होता है जो रेफ्रिजरेटर में रखा गया रहता है वो लंबे समय तक सुरक्षित रहता है, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। रेफ्रिजरेशन में होता क्या है, रेफ्रिजरेटर करता क्या है कि टेम्परेचर को लो करता है, ठीक है, अंदर के टेम्परेचर को लो करता है, जिसके कारण जो बायोकेमिकल रिएक्शंस होते हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं, कम हो जाते हैं। रिएक्शंस का जो स्पीड होता है वो कम हो जाता है, जिसके कारण फूड जो है लंबे समय तक सुरक्षित रहता है, ठीक है। याद करते हुए चलेगा, इतना डिटेल में कोई नहीं एक्सप्लेन करेगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है the filament of an electric bulb is made of. अब देखिए इलेक्ट्रिक बल्ब का फिलामेंट किससे बना होता है भाई, एग्जाम में दस बार से ऊपर आ चुका है, मतलब लगभग हर एग्जाम में आता है, ठीक है, हर बार पूछ लिया जाता है। तो इलेक्ट्रिक बल्ब का फिलामेंट किससे बना होता है, option number A copper, option number B aluminium, option number C lead और ऑप्शन नंबर डी टंगस्टन। तो आपको भी पता है इलेक्ट्रिक बल्ब का जो फिलामेंट है वो टंगस्टन का बना होता है। किसका, टंगस्टन का, याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है which mirror is used as a rear view mirror in the vehicles. अब देखिए रियर व्यू मतलब क्या होता है, जो जो आसानी से ना दिखाई दे, ठीक है, जो पीछे, जैसे मान लीजिए आप गाड़ी चला रहे हैं, ठीक है, तो पीछे की सीन्स आसानी से दिखाई नहीं देते हैं, तो आप मिरर में देखते हैं ताकि वो दिखाई दे दे। तो पूछ रहा है कि व्हीकल्स में, गाड़ियों में जो रियर व्यू मिरर हम लोग इस्तेमाल करते हैं वो कौन से मिरर होते हैं, ठीक है, तो कौन से मिरर होते हैं, option number A plane, option number B convex, option number C concave या फिर ऑप्शन नंबर डी प्लानो कनकेव। तो मैं आपको बता देता हूँ जो व्हीकल्स में जो रियर व्यू मिरर होते हैं वो कनकेव मिरर होते हैं। क्यों? अब देखिएगा जो कनकेव मिरर होते हैं वो डाइवर्जिंग मिरर्स होते हैं। क्या होते हैं, डाइवर्ज करते हैं, ठीक है, डाइवर्जिंग मिरर्स होते हैं। और वो क्या करते हैं, रियर व्यू मिरर के तौर पे उनका इस्तेमाल होता है। और वो क्यों उनका रियर व्यू जो है मिरर्स के तौर पे उनका इस्तेमाल क्यों होता है, इस्तेमाल क्यों होता है, क्योंकि वो एक वाइड रेंज कवर करते हैं, ठीक है, पीछे का पूरा वाइड रेंज कवर करते हैं ताकि पीछे से जो गाड़ियाँ दिख आती हैं वो थोड़ा और हमें नज़दीक दिखाई, होती तो दूर हैं लेकिन थोड़ा और पूरा जो है वाइड में दिखाते हैं कि पूरा सड़क जो पीछे का दिख रहा है वो कितना जो है चौड़ाई से कितनी गाड़ियाँ आ रही हैं, और उनको थोड़ा सा और जूम करके पास में दिखाता है कनकेव लेंस, कनकेव लेंस, ठीक है, ताकि हम पहले से सावधान हो सकें गाड़ियों के आने से पहले, ठीक है। तो कि, किस मिरर का इस्तेमाल किया जाता है, कन्वेक्स लेंस का, जो कि डाइवर्जिंग मिरर होते हैं, जिसके कारण इसका इस्तेमाल किया जाता है, सॉरी लेंस में बोल दिया, कन्वेक्स मिरर का यूज किया जाता है, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है हमारा the reason of mirage is, mirage पूछ रहा है, मिरेज मतलब क्या होगा, मृग तृष्णा, ठीक है। तो मृग तृष्णा एक प्रकार का क्या होता है, ये एक प्रकार का ऑप्टिकल इल्यूजन होता है ना, ठीक है। इल्यूजन मतलब क्या होता है, भ्रम। जैसे आपने देखा होगा मृग तृष्णा क्या होता है कि आदमी दूर से आप जो है रेगिस्तान में दूर से देखेंगे कि अरे वहाँ तो पानी चमक रहा है, लेकिन आप वहाँ पे जाके देखेंगे तो वो पानी नहीं होता है, जबकि क्या होता है, रेत होती है, ठीक है। तो उसी को मृग तृष्णा बोलते हैं।
मिरेज बोलते हैं, ठीक है। यानी उसको इंग्लिश में बोलें तो वो एक प्रकार का ऑप्टिकल इल्यूजन होता है। तो वो किसके कारण होता है? Option number A interference of light, light के इंटरफेरेंस के कारण। Option number B diffraction of light, light के डिफ्रेक्शन के कारण। ऑप्शन नंबर सी है पोलराइजेशन ऑफ लाइट, लाइट के पोलराइजेशन के कारण। और ऑप्शन नंबर डी है total internal reflection of light या फिर total internal reflection of light के कारण। तो मैं आपको बता देता हूँ ये जो ऑप्टिकल इल्यूजन होता है, ठीक है, हम लोगों में, वो किसके कारण होता है? वो टोटल लाइट के टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण होता है। क्या होता है? लाइट के टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण हमें ये इल्यूजन होता है, ठीक है, याद, याद कर लीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है the colour of light is determined by its. अब बताइए एक चीज बताइए, जो कलर, अ, लाइट, अ, लाइट का जो कलर होता है, ठीक है, वो, अ, कैसे डिटरमाइन किया जाए? तो कैसे डिटरमाइन किया जाता है? Option number A amplitude, option number B wavelength, option number C intensity और ऑप्शन नंबर डी है वेलोसिटी। तो किसी भी लाइट का जो कलर होता है ना, वो उसके वेवलेंथ से पता चलता है, ठीक है। और एक चीज बताइए, टोटल आपको पता है कि व्हाइट लाइट में, अ, सात कलर होते हैं, तो सबसे अधिक वेवलेंथ जो है किस लाइट का होता है? रेड कलर का। किस कलर का होता है? रेड कलर का सबसे अधिक वेवलेंथ होता है। और सबसे कम किसका होता है ये आप हमें कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। चलिए आप नहीं, मतलब मैं ही आपको बता देता हूँ। तो सबसे कम किस, अ, किस कलर का जो है वेवलेंथ होता है? सबसे कम वेवलेंथ होता है आपके वायलेट का, और सबसे वायलेट, वायलेट कलर का, ठीक है, वायलेट। और, आ, जो सबसे अधिक होता है वो रेड कलर का वेवलेंथ सबसे अधिक होता है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। तो किस लाइट के कलर का डिटर्मिनेशन कैसे होता है? उनके वेवलेंथ के अकॉर्डिंग होता है, उनके वेवलेंथ पे आधारित होता है, ठीक है। उनके वेवलेंथ से हम लोग पता लगाते हैं ये कौन सी लाइट है, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है ultrasonic are sound wave of frequency, ठीक है। तो अल्ट्रासोनिक साउंड वेव्स की फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? अल्ट्रासोनिक साउंड वेव्स जो होते हैं उनकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? Greater than twenty thousand hertz, option number B less than ten thousand hertz, option number C equal to one thousand hertz, या फिर option number D none of this. तो मैं आपको बता देता हूँ जो अल्ट्रासोनिक साउंड वेव्स होते हैं ना, वो हम आसानी से उनको नहीं वो कर सकते हैं, डिटेक्ट कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो ग्रेटर होते हैं बीस हज़ार हर्टेज से। कितने हो? बीस, बीस हज़ार हर्टेज से अधिक होते हैं, जिसके कारण हम आसानी से इनको डिटेक्ट नहीं कर पाते हैं अल्ट्रासोनिक साउंड वेव्स को। और एक बात बताइए, एक नॉर्मल ह्यूमन का जो ऑडिबल रेंज होता है फ्रीक्वेंसी, ठीक है, वो कितना होता है? वो आपका होता है बीस हर्टेज से लेकर के बीस हज़ार हर्टेज। और जो अल्ट्रासोनिक साउंड वेव्स की फ्रीक्वेंसी होती है वो कितनी होती है? बीस हज़ार हर्टेज से अधिक होती है, जिसके कारण हम आसानी से अल्ट्रासोनिक साउंड वेव्स को क्या ऑडिबल नहीं होते हैं, ठीक है, ह्यूमन ऑडिबल नहीं होते हैं जल्दी अल्ट्रासोनिक साउंड वेव्स, ठीक है, क्योंकि ह्यूमन का जो ऑडिबल फ्रीक्वेंसी होती है, ठीक है, साउंड रेंज की, वो ऑडिबल रेंज जो फ्रीक्वेंसी होती है वो कितनी होती है? ट्वेंटी हर्टेज से ट्वेंटी थाउजेंड हर्टेज होता है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। ऑप्शन नंबर ये हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है हमारा when ice melts then the, जब बर्फ पिघलता होता है, पिघलता है तो क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए वॉल्यूम बढ़ता है, या फिर वॉल्यूम घटता है, या फिर मास बढ़ता है, या फिर मास घटता है। तो एक चीज बताइए, जब वॉल्यूम, सॉरी वॉल्यूम मैं कह रहा हूं, जब आइस मेल्ट होगा यानी जब बर्फ मेल्ट होगा, पिघलेगा, तो ऑब्वियसली ये आ, मतलब एक आप कह सकते हैं कि डेंसिटी क्या होगी, बढ़ेगी, ठीक है। तो जब बर्फ पिघलता है तो डेंसिटी बढ़ेगी, और जब डेंसिटी बढ़ती है तो वॉल्यूम हमेशा घटता है, ठीक है, क्योंकि आपको फार्मूला तो पता ही होगा, मास इज इक्वल टू क्या होता है, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, ठीक है। क्या होता है, mass is equal to density into volume. तो जब बर्फ मेल्ट होगा, पिघलेगा, तो डेंसिटी बढ़ेगी और वॉल्यूम क्या होगा, घटेगा। तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, volume will decrease, option number B हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो जब भी, जब कभी भी बर्फ पिघलता है तो हमेशा क्या होता है, डेंसिटी बढ़ती है और वॉल्यूम घटता है, ठीक है। ये क्वेश्चन कहाँ से आपको पता है, ये क्वेश्चन जो आपका मैटर वाला है ना, state of matter, solid liquid और गैस, वहीं से ये क्वेश्चन बनाया है मैंने, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, what type of electromagnetic radiation is used in the remote control of a television. बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। कह रहा है कि जो टेलीविजन का रिमोट कंट्रोल होता है, रिमोट होता है, उसमें किस प्रकार के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का इस्तेमाल किया जाता है। बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो टीवी के रिमोट में किस प्रकार के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का इस्तेमाल किया जाता है? Option number A infrared waves होते हैं, option number B ultraviolet radiation होते हैं, या फिर option number C visible radiation होते हैं, या फिर ऑप्शन नंबर डी नन। तो मैं आपको बता देता हूँ, जो टीवी के रिमोट में जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन यूज किया जाता है वो इंफ्रारेटेड होता है। क्या होता है? इंफ्रारेटेड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का इस्तेमाल किया जाता है टीवी के रिमोट में, ठीक है। याद कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो ये जो हमारा क्वेश्चन है ये हमारे इस क्लास का अंतिम क्वेश्चन है। ये जो हमारा सीरीज है फिजिक्स का, ये हम कंटिन्यू रखेंगे जब तक जो है हम ढाई सौ तीन सौ क्वेश्चन नहीं कर लेते हैं, उसके बाद फिर केमिस्ट्री करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन क्या है ये देखिए, ये जो क्वेश्चन हमारे क्लास का ये अंतिम क्वेश्चन है, और जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं मैं सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि सबको ये क्वेश्चन सॉल्व करना है। हर एक कैंडिडेट को ये क्वेश्चन मुझे सॉल्व करके दिखाना है, मैं देखना चाहता हूँ, क्योंकि इस तरह के एक क्वेश्चन हर बार आपके एग्जाम में साइंस से आएगा, फिजिक्स में, ठीक है। हर बार एक क्वेश्चन रहेगा, मैं लिख के देता हूँ, चाहे वो नेवी एमआर के कैंडिडेट हों चाहे कोस्ट गार्ड के हों, ठीक है, सबको मैं कह रहा हूँ इस तरह के एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में रहेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या है, a hundred watt bulb is kept switch on for four hours. देखिए एक सौ वाट के बल्ब को जो है जला के रख दिया जाता है चार घंटे के लिए, स्विच ऑन करके हंड्रेड वाट के बल्ब का स्विच ऑन करके चार घंटे के लिए रख दिया जाता है, ठीक है। तो the units of electrical energy consumed, तो कितने यूनिट जो है एनर्जी कंज्यूम होगी आपको कैलकुलेट करके बताना है, ठीक है। टोटल कितने यूनिट जो है इलेक्ट्रिकल एनर्जी कंज्यूम होगी। ऑप्शन नंबर ए चार सौ यूनिट, ऑप्शन नंबर बी पच्चीस यूनिट, ऑप्शन नंबर सी चार यूनिट, और ऑप्शन नंबर डी है जीरो पॉइंट फोर यूनिट है। सॉरी मैंने लिखना यहाँ पे थोड़ी सी गड़बड़ हो गई, जीरो पॉइंट फोर यूनिट है, ठीक है, इसको देख लीजिएगा। तो ऑप्शन नंबर ए चार सौ यूनिट, ऑप्शन नंबर बी पच्चीस यूनिट, ऑप्शन नंबर सी चार यूनिट और ऑप्शन नंबर डी है जीरो पॉइंट फोर यूनिट, ठीक है। तो जो करेक्ट होगा आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, मैं आपके आंसर का वेट करूंगा, कमेंट बॉक्स में आपके आंसर्स जरूर आने चाहिए जितने भी मुझे कैंडिडेट देख रहे हैं, ठीक है। तो फाइनली आज के क्लास में बस इतना ही रहने देते हैं। यदि आपको क्लास पसंद आया हो, मजा आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और कमेंट करिएगा कैसा लगा आज की क्लास, और साथ में इस क्लास को शेयर कर दीजिए ताकि आपके और भी फ्रेंड्स देख सकें जो कोस्ट गार्ड या फिर नेवी की तैयारी कर रहे हैं। और यदि आपको इस क्लास का PDF चाहिए तो प्लीज़ मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है इस PDF का, ठीक है, आप जाकर के वहाँ से ले लीजिएगा Telegram Channel से, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।